अब मैं आप लोगों को एक्सराइज 7.5 पढ़ाऊंगे 7.4 में प्रोटेक्ट, फिलिंग दा ब्लैंक था उसको मैंने आप लोगों को क्लास में भी बताया और होमवक में भी दी आज मैं आप लोगों को 7.5 एक्सराइज बताऊंगी उसमें भी है फाइंट दा प्रोटेक्ट, फाइंट प्रोटेक्ट है देखिए फिर्स्ट वन है 24 x 2 यह प्रोटेक्ट आपका तो यह हो गया 1 और यह हो गया 10 तो 2 का टेबल आपको 4 ताइमस पढ़ना है 2 का टेबल 4, मिंस 2 x 4 तो 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 3s are 6, 2 4s are 8 2 4s are 8 and 2 2s are 4 मिंस यह क्या हो गया आपका 48 तो 24 x 2 is equal to 48 नेक्स वन है B यह हो गया A, यह हो गया B B है 32 and 3 1s and 10s 3, का टेबल पढ़े की 3 बन जा 3, 3 2s are 6 and 3, 3s are 9 यह हो गया 32 x 3 is equal to 96 यह हो गया 5, यह 10s C है 24, multiply by 1 यह है 1s, यह है 10s देखिए 1 का टेबल आप 1 का टेबल आप 4 पर multiply करेंगे तो 1, 4s are 4 and 1, 2s are 2 D है 54 x 0 यह है 1s, यह है 10s देखिए किसी भी नमबर में अगर 0 से multiply करते हैं किसी भी नमबर में अगर 0 से multiply करते हैं तो उसका answer 0 ही आता है तो 4 multiply by 0 is equal to 0 and 4 multiply by is equal to 0 तो किसी भी नमबर से 0 से multiply करते हैं तो क्या आता है 0 ठीक है? अब नेक्स है? नेक्स है? 11 multiply by 7 यह है 1s, यह 10s तो 7 बंजा 7 and 7 बंजा 7 हो गया 77 ओके अब नेक्स्ट है फाइन प्रोडस में 332 multiply by 3 means इसमें 100 भी है तो यह 100 वाल आपको बता रहे हैं देखें फिर यह 3 वाला है देखें इसमें दिया है A, B, C, D, E, F आप देखें यह है 332 यह आपको लिखना 1s, 10s, 100 ठीक है? अब आपको multiply करना है 3s तो 3 2s आप 6 3 3s आप 9 with 3 3s आप 9 means 332 multiply by 3 is equal to 996 next here next here 221 multiply by 4 1s, 10s, 100 4 बंजा 4 4 तूजा 8 and 4 तूजा 8 221 multiply by 4 is equal to 884 next here 101 101 1s, 10s, 100 square multiply करना है 5, 0 तो 5 बंजा 5 5, 0 0 and 500 5 बंजा 5 तो हो गया 100 multiply by 5 देखिए आपका exercise 7.5 जो है ये आपका finish हो गया ठीक है? अब ये complete हो गया 7.5 ठीक? अब आप 7.6 इसमें भी देखिए वही product ही है मतलब 1s और 10s अभी इसमें carry वाला है ठीक है? मैं इसको बताता हूँ 7.6 7.6 अब देखिए ये हैस में 1 45 multiply by 5 ये हो गया 1s और 10s देखिए ये carry का है इसलिए इसका answer 100 में भी आएगा देखिए फहले आप 1s और 10s लिखे 55 जा होता है 25 तो यहाँ 25 का right hand side वाला यहाँ लिखेगे left hand side का carry जो है यहाँ लिखेगे तो 55 जा 25 and 2 carry 54 जा 20 and 2 22 तो आपका answer हो गया 45 multiply by 5 is equal to 225 next one है 28 28 and 6 multiply by 6 1 10 6 एट जा 48 48 48 ऐसा हिते है तो right hand side वाला यहाँ लिखेगा और 4 यहाँ carry हो जाएगा 6 तूजा 12 12 में 4 प्लस करिए 12 13 14 15 16 means 28 multiply by 6 is equal to 168 देखी आप इसमें 4 problem और है आप 2 मैंने बता दिया और आप 4 अपने से करेंगे कल मैं आपको 7.7 पढ़ाऊगी ठीक है उसमें बड़ प्राब्लम है कल मैं आपको 7.7 पढ़ाऊँगी और 7.6 का 4 problem आपको अपने से solve करना है अपने note book में ठीक है ओके बबाई